आसमां इतनी बुलंदी पे जो इतराता है, भूल जाता है कि ज़मीन से ही नजर आता है। वसीम बरेलवी का ये शेर विजयनगर साम्राज्य पर एकदम सटीक बैठता है। इतिहास के जानकारों की माने तो सदाशिव राय सिर्फ नाम के राजा थे, असली ताकत तो उनके मंत्री और महाराजा कृष्णदेव राय के दामाद राम राय के हाथों में थी, जिन्हें उस समय आलिया कहकर बुलाया जाता था। दरअसल आलिया कन्नड़ भाषा का शब्द है, जिसका मतलब हिंदी में होता है बेटी का पति यानी कि दामाद। यूं तो राजा सदाशिव भी गजब के तिकड़मबाज थे। दक्कन की ऊपरी मुस्लिम सल्तनतों को आपस में भिड़वाकर पूरे दक्षिण भारत पर कब्जा चाहते थे, लेकिन जब खुद की किस्मत खराब हो तो दूसरों का क्या दोष। दक्कन की सल्तनतों को सदाशिव के मंसूबों का पता लग गया और उन सब ने आपस में दोस्ती कर ली। अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा और बीदर, जो आज के कर्नाटक राज्य में आता है, ये वो सल्तनतें थीं जो इस अलायंस का हिस्सा बनी। सब ने मिलकर सदाशिव के साम्राज्य विजयनगर पर हमला बोल दिया और सदाशिव राय की कमजोर नीति के चलते दक्षिण भारत के अंतिम हिंदू साम्राज्य विजयनगर का अंत हो गया। नमस्कार, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं तारीख, जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी भारत की ऐतिहासिक कहानियां। आज 27 जनवरी है और आज की तारीख का संबंध है उस विशाल विजयनगर साम्राज्य से जो एक कमजोर राजा और उसके दो कमांडर्स की गद्दारी के चलते ढह गया।
Brought to you by KuKu FM. Download the app now.
शुरुआत से पहले आपको बता दें, इस हफ्ते भारत के गणतंत्र की तिहत्तरवीं सालगिरह है। इस मौके पर हमारे साझेदार कुकू एफएम ऐप लाए हैं एक खास ऑफर। 29 जनवरी तक कुकू एफएम ऐप के Premium subscription पर आप पा सकते हैं पचास फीसद का डिस्काउंट। इसके लिए आपको इंडिया कोड यूज करना है। कुकू एफएम ऐप पर आपको मिलेंगी जाने माने वर्ल्ड लीडर्स की जीवनियां, आत्मकथाएं, ढेरों उपन्यास और कई तरह की ऑडियो बुक्स भी। ध्यान दें, इंडिया ये कोड सिर्फ 29 जनवरी 2022 तक वैलिड है। बाकी जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिया लिंक देख सकते हैं। सूचना समाप्त। अब आगे बढ़ते हैं किस्से की तरफ। बहमनी सल्तनत दक्कन की पहली इंडिपेंडेंट सुन्नी मुस्लिम सल्तनत बहमनी मूल रूप से पर्शियन थी। तेरह सौ सैंतालीस में अलाउद्दीन खिलजी के एक दरबारी के भतीजे जफर खान ने इसकी नींव गुलबर्गा, जो कि आज कलबुर्गी कहलाता है, उसमें रखी थी। जफर का असली नाम अलाउद्दीन बहमन शाह था, जिसे हसन गंगू के नाम से भी जानते हैं। ये सल्तनत ज्यादातर अपने उन युद्धों को लेकर फेमस रही जो विजयनगर एम्पायर के राजाओं के साथ लड़े गए। साल तेरह सौ सैंतालीस से लेकर 1517 तक बहमनी सल्तनत ने दक्कन में खूब मनमानी की, लूट खसोट, मार काट। लेकिन साल 1509 में स्थितियां तब बदली जब कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के राजा हुए। 1518 में हुए युद्ध में कृष्णदेव राय ने बहमनी सल्तनत को बुरी तरह हराया। बहमनी सल्तनत बिखर गई और बिखर कर पांच छोटी-छोटी सल्तनतें बनी, अहमदनगर, गोलकुंडा, हैदराबाद, बीदर और बीजापुर। विजयनगर साम्राज्य पर कृष्णदेव राय का शासन बहुत छोटा रहा, केवल 20 साल का केवल। लेकिन विजयनगर साम्राज्य के लिए यह काफी महत्वपूर्ण पीरियड माना जाता है।
कृष्णदेव राय बेलगाम पर हमला करने की बिसात बिछा रहे थे। बेलगाम उस समय आदिल शाह के कब्जे में हुआ करता था, लेकिन 17 अक्टूबर पंद्रह को अचानक कृष्णदेव राय को तेज बुखार आया और उनकी मौत हो गई। कृष्णदेव राय के बाद कई राजा आए, अच्युत राय, वेंकट राय और फिर 1542 में विजयनगर के राजा बने सदाशिव राय, जो कि इतिहासकारों के मुताबिक एक कठपुतली राजा थे। उधर बहमनी सल्तनत से टूटकर बनी सल्तनतें विजयनगर साम्राज्य से बदले की आग में झुलस रही थी और इस आग को हवा देने का काम किया पंद्रह के एक वाक्य ने। पंद्रह के साल में बीजापुर सल्तनत के सुल्तान अली आदिल शाह ने विजयनगर साम्राज्य के सामने रायचूर, मुगदल और अदोनी के किलों को वापस करने की मांग रखी, जो कृष्णदेव राय ने बहमनी सल्तनत को हार कर जीते थे। सदाशिव राय अपने मंत्री राम राय के पास पहुँचे। राम राय ने सोच विचार करने के बाद आदिल शाह की मांग को ठुकरा दिया, लेकिन इसके बाद सुल्तान अली आदिल शाह भड़क गए। आदिल शाह ने आनन फानन में अपने अलायंस वाली सल्तनतों के सुल्तानों की मीटिंग बुलाई। अहमदनगर के सुल्तान हुसैन निज़ाम शाह प्रथम, गोलकुंडा के सुल्तान और बीदर के सुल्तान की मीटिंग में शामिल हुए। सबने एक मत होकर फैसला लिया कि मौका देखकर विजयनगर साम्राज्य पर हमला बोल दिया जाएगा। 29 दिसंबर पंद्रह को सल्तनतों की गठबंधन सेना ने अपनी एक टुकड़ी विजयनगर पर हमला बोलने के लिए भेजी, लेकिन विजयनगर की विशाल सेना ने उस टुकड़ी को चंद घंटों में उल्टे पैर भागने को मजबूर कर दिया। सल्तनतों को एहसास हुआ कि उनकी सेना विजयनगर साम्राज्य को घुटनों पर लाने के लिए अपर्याप्त है। तय हुआ कि कई और जुगत भिड़ानी पड़ेगी, छल का सहारा लेना पड़ेगा। गठबंधन सल्तनतों के सुल्तानों ने जब रियलाइज किया कि विजयनगर की सेना को सीधे तरीके से युद्ध में हरा पाना लगभग असंभव है, तो उन्होंने सहारा लिया छल से युद्ध जीतने का। 15 जनवरी 1565 की शुरुआत में गठबंधन सेना के कमांडर ने विजयनगर के कमांडर को एक चिट्ठी भेजी। चिट्ठी में लिखा, हमारी सेना अभी इतनी तैयार नहीं है कि विजयनगर की विशाल सेना का सामना कर सके। उन्होंने कहा कि हम अपनी सेना वापस ले जा रहे हैं और हमारा हमला करने का फिलहाल कोई इरादा नहीं है। चिट्ठी को राजा सदाशिव राय के सामने पेश किया गया। सदाशिव का दिल बाग बाग हो गया, नगर भर में उत्सव का ऐलान भी हो गया। लेकिन सदाशिव की यह खुशी चंद दिन में नहीं टिक सकी और जनवरी पंद्रह के दूसरे हफ्ते में गठबंधन की सेना ने चिट्ठी वाले मैसेज के ठीक उलट विजयनगर पर हमले शुरू कर दिए। विजयनगर की फौज जब तक संभलती, 23 जनवरी आते आते ये हमले और भी बड़े होते गए। तालीकोटा का युद्ध, इस पे आते हैं अब। 23 जनवरी सन 1565 को दोनों सेनाओं के बीच प्रॉपर युद्ध छिड़ गया। इस युद्ध को तालीकोटा के युद्ध के अलावा राक्षसी तांगड़ी का युद्ध और बन्नी हट्टी के युद्ध के नाम से भी हम जानते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यह युद्ध कर्नाटक में स्थित इन तीनों ही जगहों पर हुआ था। तालीकोटा गांव उत्तरी कर्नाटक में बीजापुर से करीब 80 किलोमीटर दूर दक्षिण पूर्व दिशा में कृष्णा नदी के किनारे पर है। राक्षसी तांगड़ी और बन्नी हट्टी गांव भी तालीकोटा के करीब ही हैं। आमने सामने के युद्ध में शुरू शुरू में लगा कि सुल्तानों की सेना विजयनगर की सेना से हार रही है। विजयनगर की पैदल आर्मी के कमांडर वेंकट दरी की अगुवाई में एक टुकड़ी ने सल्तनतों के गठबंधन फौज की एक टुकड़ी पर बहुत जोरदार हमला किया। सामने था कमांडर वरीद शाह। लगा कि युद्ध अब समाप्त हो जाएगा और विजयनगर साम्राज्य की जीत हो जाएगी, लेकिन एक धोखा देना और बाकी था। दरअसल यही सल्तनतों की गठबंधन सेना का मास्टर प्लान था। विजयनगर सेना के ही दो कमांडर थे गिलानी बंधु, कर्नल अजय सिंह और उनकी पत्नी मोनिका नायक सिंह की किताब India's battle from Kurukshetra to Balakot के अनुसार एक का नाम नूर खान और दूसरे का नाम बिजली खान था। दोनों ही नूर और बिजली। और विजयनगर साम्राज्य की सेना की मुस्लिम टुकड़ी का प्रतिनिधित्व लोग करते थे। इन दोनों को गिलानी बंधु के नाम से जाना जाता था। गिलानी बंधुओं से सुल्तानों की बात तय हो गई थी। विजयनगर साम्राज्य को धोखा देने की बात सदाशिव राय को इसकी भनक तक नहीं लगी। प्लान था कि युद्ध में जब सल्तनतों की गठबंधन सेना को लगेगा कि वो युद्ध हार रही है, तब वो गिलानी बंधुओं को एक सिग्नल देगी और गिलानी बंधु अपनी सेना की टुकड़ी लेकर पाला बदलेंगे। और ऐसा ही हुआ भी। 25 जनवरी 1565 को सल्तनतों की सेना ने गिलानी बंधुओं को इशारा किया और दोनों ने अपने पैदल सैनिकों और आर्टिलरी के साथ पाला वाकई में बदल लिया। विजयनगर के सैनिकों को ही मारना शुरू कर दिया इन्होंने और सल्तनतों की गठबंधन सेना के एक लाख चालीस हजार सैनिकों ने गिलानी बंधुओं की टुकड़ी के साथ मिलकर एक ही झटके में युद्ध में अपना हल्का पड़ रहा पाला भारी कर लिया। अब वैसे यहाँ एक बात आपको बताना जरूरी है, गिरीश कर्नाड कुछ समय पहले ही लिखे अपने प्ले राक्षसी तांगडी में गिलानी बंधुओं की विश्वासघात करने वाली बात को नकारते हैं। शाम होते होते सल्तनतों की गठबंधन सेना रास्ते के सभी सैनिकों को मारकर मंत्री राम राय तक पहुंच चुकी थी। अहमदनगर के सुल्तान हुसैन निज़ाम शाह ने राम राय का सिर धड़ से अलग करके आसमान की तरफ देखा और जोर से चिल्लाते हुए कहा कि ए खुदा, मैंने अपना बदला पूरा कर लिया, अब आगे जो भी सजा देना चाहो सो दो। यहाँ आदिल शाह कृष्णदेव राय द्वारा गिराई बहमनी सल्तनत के बदले की बात कर रहे थे। राम राय को मौत के घाट उतार दिया गया, जिसके बाद से विजयनगर साम्राज्य घुटनों पर आ गया। विजयनगर साम्राज्य का एक बड़ा हिस्सा इस युद्ध में ही छीन लिया गया। डेक्कन हेराल्ड की खबर के मुताबिक उस समय बीजापुर के सुल्तान अली आदिल शाह के पास एक तोप हुआ करती थी। ये तोप एक तुर्किश इंजीनियर, तुर्क इंजीनियर कहना चाहिए, मोहम्मद बिन हुसैन रूमी ने पंद्रह सौ उनचास में बनाई थी। तालीकोटा के युद्ध में खूब इस्तेमाल की गई थी। इससे जुड़ा एक किस्सा ये भी है कि बीजापुर के सुल्तान की सेना इस तोप से दुश्मन सेना पर तांबे के सिक्कों की बौछार किया करती थी। जब सिक्के तोप से विजयनगर की सेना पर दागे जाते, तब सैनिक इन सिक्कों को बटोरने में लग जाते। युद्ध खत्म होने के बाद सुल्तान ने इस तोप को मालिक मैदान का नाम दिया। ये तोप आज भी आपको बीजापुर के किले में देखने को मिलती है। तालीकोटा के युद्ध के बारे में रॉबर्ट सेविल, जो कि ब्रिटिश इंडिया में एक सिविल सर्वेंट थे, सन उन्नीस सौ में अपनी किताब the forgotten empire में लिखते हैं, युद्ध की खबर जब राजधानी हम्पी तक पहुँची तो लोगों का विश्वास करना इतना मुश्किल हो रहा था कि विजयनगर जैसा इतना विशाल सेना वाला साम्राज्य युद्ध में किसी दुश्मन सेना से हार कैसे सकता है। लेकिन जब इन लोगों को उनके राजा समान राम राय का कटा सिर दिखाया गया, तब वो सब बुरी तरह से टूट गए। सेवेल आगे लिखते हैं, युद्ध के तीसरे और अंतिम दिन जब विजय के बाद मुस्लिम सुल्तान और उनकी सल्तनतों की गठबंधन सेना रण क्षेत्र में आराम और जलपान के लिए ठहरे थे, तभी से उनके इरादे कुछ नेक नहीं लग रहे थे। 27 जनवरी यानी आज के दिन जब वे विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी पहुँचे तो मंत्री राम राय के सिर को भाले में फंसाकर शहर भर में उनकी नुमाइश की गई और उस समय के बाद से विजयनगर में अगले पाँच महीने तक लूटपाट सहित खूब आतंक फैलाया गया और फिर जब इतने से जी नहीं भरा तो अंत में पूरे शहर को आग के हवाले कर दिया गया। रॉबर्ट सेवेल आगे लिखते हैं कि युद्ध में जीत के बाद सुल्तानों ने कुछ दिन युद्ध भूमि में ही गुजारे, जिससे राम राय के भाई तिरुमला और सदाशिव को राजधानी हम्पी से भागने का कुछ समय मिला और वो अपनी बची खुची फौज और जितना हो सका उतना सोना लेकर वहां से लगभग 250 किलोमीटर दूर दक्षिण में पेनुकुंडा के किले में जा पहुंचे। इस किले को इन दोनों ने अपना नया हेडक्वार्टर बनाया और बचे हुए राज्य पर यहीं से राज किया। इस युद्ध से विजयनगर साम्राज्य को इतनी क्षति पहुंची वो फिर से दोबारा खड़ा नहीं हो पाया और साल 1646 आते आते पूरी तरह समाप्त हो गया। तारीख का एपिसोड लिखा था हमारे साथ इंटर्नशिप कर रही अंचल ने और कैमरे पर इसे रिकॉर्ड किया था हमारे दोस्त बाल मुकुंद ने। देखते रहिए दी Lallantop.